हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्म में नजर आ रही है, हल्की लंबाई लिए हुए एक रेक्टेंगल जैसी शेप इसको हम कह सकते हैं। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की, जो इंडिकेट करती है एक hard working and analytic type की पर्सनैलिटी को। साथ ही साथ अगर हम इनकी फिंगर्स की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी फिंगर्स काफ़ी लंबाई में हैं और सभी फिंगर्स के बीच में क्लियर गैप्स आपको नजर आएंगे। कुछ इस तरह के गैप आप देख सकते हैं इनकी सभी फिंगर्स में बनते हुए यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस तरह के गैप्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी इंडिपेंडेंट स्वभाव का रहने वाला ऐसे व्यक्ति थोड़े ज़िद्दी नेचर के भी होते हैं जो काम करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव फिंगर्स में बनने वाले इस तरह के गैप देते हैं। लंबाई की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी तर्जनी उंगली बहुत अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। इस उंगली का अच्छी लेंथ में होना दर्शाता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज काफ़ी अच्छी रहेंगी। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, धर्म कर्म के काम करने वाले, दूसरों को रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो बहुत ही अच्छी लंबाई में आप यहाँ पर इनकी शनि फिंगर को देख पाएंगे। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती रहेगा, या फिंगर ज़्यादा लेंथ में होती है तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी डिसिप्लिन्ड भी होते हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से, अपनी डिसिप्लिन वाली, अनुशासन प्रिय होने वाली खूबी की वजह से ऐसे व्यक्ति जीवन में अच्छी तरक्की कर पाने में भी कामयाब रहते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो लेंथ में यह फिंगर आपको इनकी तर्जनी से भी थोड़ी अधिक नजर आएगी। सूर्य फिंगर का अधिक लंबाई में होना दर्शाता है कि नेटिव काफ़ी क्रिएटिव नेचर का रहेगा, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। ऐसे व्यक्ति समाज में एक अच्छा स्थान बना पाते हैं, एक अच्छा सोशल सर्कल ऐसे नेटिव अपने जीवन में कायम कर लेते हैं जिनकी यह फिंगर अच्छी लंबाई में हो, लेकिन साथ ही साथ एक रिस्क टेकर टाइप की पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। ऐसे नेटिव जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो ऐसे नेटिव अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क लेने की रुचि रखते हैं, अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस की चांसेस हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स जैसी चीज़ें, इनमें भी अपने धन को लगा सकते हैं। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे मरकरी फिंगर लेंथ में काफ़ी अच्छी है। यह इनके सूर्य फिंगर का टॉप है जैसे थोड़ा नीचे रहती है क्योंकि यहाँ पर यह फिंगर हल्की सी लो सेट भी नजर आ रही है। मैं यहाँ पर एक लाइन अगर ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी मरकरी फिंगर यहाँ थोड़ा नीचे से शुरू होती हुई, जिसे हम लो सेट फिंगर कहते हैं। और इस फिंगर का लो सेट होना नेटिव को थोड़ी शाई टाइप की नेचर देता है। अदरवाइज इस फिंगर की लेंथ का अच्छा होना इनके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। कम्युनिकेशन स्किल्स नेटिव के बेहतर रहते हैं। बिजनेस एक्यूमेन भी ऐसे व्यक्ति का काफ़ी बेहतर देखा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो फर्स्ट सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके गुरु पर्वत की। आप यहाँ पर देखेंगे गुरु पर्वत काफ़ी उभरा हुआ है। यह माउंट अगर उठा हुआ हो और साथ में यहाँ पर एक आंख जैसी आकृति भी बन जाए, जिसे हम बुद्धाजाई कहते हैं, दोनों चीजें एक साथ हाथ में हो रही हों तो ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, धर्म कर्म के काम करने वाले। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति की सिक्स सेंस बहुत अच्छी होती है, आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास ऐसे व्यक्ति को बहुत अच्छे से हो जाता है। कुछ भी अच्छा होने वाला हो खुद के साथ या कुछ भी बुरा होने वाला हो खुद के साथ या अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ, तो भी उसका आभास इनको पहले से ही होने लगता है। साथ ही साथ आप देखेंगे इनके गुरु पर्वत के ऊपर आपको कुछ इस तरह की आड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी। ऐसी रेखाएं जिन्हें हम लाइंस ऑफ सिंपैथी कहते हैं, एक सिंपैथेटिक स्वभाव को तो दर्शाती ही हैं, साथ ही साथ मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम भी ऐसे व्यक्ति के देखे जा सकते हैं। गुरु पर्वत के ऊपर बनने वाला क्रॉस का चिन्ह आप यहां पर देख पाएंगे। इस तरह का क्रॉस का चिन्ह सिर्फ यहां पर ही सबसे अच्छा माना जाता है। हथेली में कहीं पर भी और क्रॉस का चिन्ह हो तो नेटिव को उसके नुकसान हो सकते हैं, लेकिन गुरु पर्वत के ऊपर क्रॉस का बनना सबसे शुभ माना जाता है। ऐसा क्रॉस का चिन्ह होने से नेटिव बहुत ही ज्ञानवान होता है, धीरे धीरे कर कर अपने जीवन में काफी अच्छा धन कमा लेता है, काफी धनवान भी हो जाता है। अगर हम बात करें इनके शनि पर्वत की तो यह एरिया आपको फ्लैट नजर आएगा, जिस वजह से जीवन के शुरुआती दौर में मेहनत अधिक रहेगी। अगर हम इनकी भाग्य रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे भाग्य रेखा इनके हाथ में काफी अच्छे से शुरू तो हो रही है, लेकिन बीच में आकर थोड़ी कमजोर पड़ती हुई नजर आ रही है। यहाँ से आप देख सकते हैं यह रेखा लगभग इस एरिया तक बहुत स्ट्रांग है। आगे का कुछ पोर्शन आपको यहाँ पर थोड़ा सा कमजोर नजर आएगा, फिर से यह रेखा आगे बढ़ रही है। तो इस तरह की फेट लाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के जीवन में उतार चढ़ाव रहेंगे। ऐसे व्यक्ति को जीवन में कई बार अप्स एंड डाउन्स का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन यहाँ से यानी मस्तिष्क रेखा के बाद से जिनकी भाग्य रेखा स्ट्रांग होती है, ऐसे व्यक्ति 36 की एज के बाद जीवन में बहुत अच्छी तरक्की पाते हैं और काफी ऊंचाई तक पहुँच जाते हैं। भाग्य रेखा का बीच-बीच में से कटना भी अच्छा नहीं माना जाता, जैसे यह कुछ रेखाएँ इनकी फेट लाइन को टच करती हुई या क्रॉस करती हुई नजर आ रही हैं। इन रेखाओं को स्ट्रेस लाइंस कहा जाता है और ऐसी रेखाएँ होने से नेटिव को जीवन में कई बार अप्स एंड डाउन्स का सामना करना पड़ता है। आप देख सकते हैं इनके हाथ में इनके सूर्य पर्वत को, सूर्य पर्वत बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है, जिस वजह से यश की कमी रहेगी। लंबी सूर्य रेखा का यहाँ पर अभाव है, लेकिन यहाँ पर एक ट्रायंगल का चिन्ह आपको बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह का ट्रायंगल का चिन्ह सूर्य पर्वत के ऊपर बन रहा हो तो नेटिव को गवर्नमेंट की तरफ से लाभ मिलते हैं। ऐसा व्यक्ति गवर्नमेंट से जुड़ा के काम कर सकता है। कई बार पॉलिटिक्स में जाने के चांसेस भी रहते हैं और इस तरह का चिन्ह होने से नेटिव अगर अपनी पूरी कोशिश करे तो गवर्नमेंट जॉब में भी जा सकता है। अगर हम बात करें इनके बुध पर्वत की तो आप यहाँ पर देखेंगे हल्का सा लो सेट होता है बुध पर्वत, लेकिन यह एरिया काफी उठा हुआ है। इस माउंट के ऊपर आपको कुछ ऐसी खड़ी रेखाएँ, बारीक रेखाएँ भी नजर आएँगी जिन्हें हम हीलिंग लाइंस कहते हैं। ऐसी रेखाएँ अगर मौजूद हों तो नेटिव के भीतर काफी अच्छी हीलिंग क्वालिटीज रहती हैं। ऐसा व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने वाला होता है, एक अच्छा सलाहकार हो सकता है। अगर हम बात करें इनकी हार्ट लाइन की तो आप यहाँ पर देखेंगे हार्ट लाइन कुछ इस तरह से आगे बढ़कर विष्णु चिन्ह बनाती हुई नजर आ रही है। ऐसा चिन्ह जिन लोगों की हथेली पर बनता है, ऐसे व्यक्ति बहुत लकी होते हैं जिनके हाथ पर ऐसा विष्णु चिन्ह बन जाए। ऐसा व्यक्ति अगर ईमानदारी के रास्ते पर जीवन में चलता रहे तो बहुत अच्छी तरक्की जरूर पाता है। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर विष्णु चिन्ह हो गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतों का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। हार्ट लाइन में यहाँ पर आपको कुछ दिक्कतें भी नजर आएँगी। बिल्कुल इस एरिया में आकर 40 प्लस की एज में हल्की हल्की डाउनवर्ड ब्रांचेस आपको नजर आएँगी। इस तरह की ब्रांचेस का होना इंडिकेट करता है कि 40 और 45 के आसपास की एज में पहुंचकर नेटिव को ब्लड प्रेशर जैसी कोई दिक्कत होने की संभावना रहेगी। थोड़ी हार्ट की हेल्थ कमजोर ऐसे व्यक्ति की ओल्ड एज में चलकर रह सकती है। अगर हम इनकी माइंड लाइन की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे मस्तिष्क रेखा कुछ इस तरह से हल्का सा नीचे की तरफ झुकती हुई नजर आ रही है। एक ब्रांच उसके साथ साथ नीचे की तरफ फोर्क बनाती हुई, इस तरह का फोर्क अगर हाथ में बन रहा हो तो नेटिव की इमेजिनेशन करने की पावर काफी अधिक रहती है, कल्पनाशीलता काफी स्ट्रांग होती है। ऐसा व्यक्ति अच्छा राइटर बन सकता है, अच्छा आर्टिस्ट बन सकता है। ओवर थिंकिंग की समस्या का सामना भी ऐसे नेटिव को करना पड़ सकता है जिसके हाथ में माइंड लाइन इस तरह से दो मुखी हो रही हो और इस तरह से थोड़ा सा नीचे की तरफ झुक रही हो। अगर ऐसा व्यक्ति कोई ना कोई ऐसा काम अपने जीवन में करता रहे जिसमें नेटिव की इमेजिनेशन का इस्तेमाल हो जाए, तब यह रेखा अच्छे फल देती है। अदरवाइज इस तरह की फोर्क्ड माइंड लाइन का होना नेटिव को थोड़ा स्ट्रेस या तनाव भी दे सकता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप यहाँ पर देखेंगे कि लंबी लाइफ लाइन इनकी हथेली में नजर आ रही है। कुछ इस तरह की लाइफ लाइन आपको यहाँ तक पहुंचती हुई और एक ब्रांच इसमें से अंदर की तरफ जाती हुई नजर आएगी। इस तरह की लाइफ लाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एज लगभग 80 के आसपास रहने की संभावना रहेगी। इस तरह का चिन्ह अगर हाथ में बन रहा हो तो नेटिव के जीवन में लंबी दूरी की यात्राएं भी रहती हैं। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा। एक फिश जैसा सिंबल इनकी लाइफ लाइन के लास्ट में जाकर बनता हुआ आपको नजर आएगा। इवन यहाँ पर डबल फिश का चिन्ह बनता हुआ। सबसे पहले तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कुछ इस तरह की रेखाओं से, और दूसरा इनके हाथ में केतु माउंट के ऊपर एक कंप्लीट इस तरह का चिन्ह आपको बनता हुआ नजर आएगा जो लगभग यहाँ पर एक संपूर्ण फिश के चिन्ह को इंडिकेट करता है। ऐसा चिन्ह अगर यहाँ पर बन रहा हो तो नेटिव को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होते हैं। ऐसा चिन्ह होने से इंश्योरेंस के जरिए, इनहेरिटेंस के जरिए, शेयर मार्केट या लॉटरी जैसी चीजों से जीवन में धन का लाभ होने की संभावनाएं रहती हैं। इस तरह का चिन्ह जीवन में कई बार लंबी दूरी की यात्राएं भी व्यक्ति को देता है। अगर हम इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो यहाँ पर वीनस का एरिया थोड़ा सा कमजोर नजर आ रहा है। वीनस माउंट के ऊपर काफी सारी ऐसी आड़ी और सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं जिनकी वजह से नेटिव को अपनी मैरिड लाइफ में, अपनी फैमिली लाइफ में समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इस तरह का वीनस माउंट होना परिवार के सुख के लिए अच्छा नहीं माना जाता। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करते हैं तो आप यहाँ पर देखेंगे चंद्र पर्वत का एरिया, यहाँ पर बहुत सारी रेखाएं मौजूद हैं। इस तरह की रेखाएं जो नीचे से ऊपर की तरफ चलती हैं, ऐसी रेखाएं होने से लंबी दूरी की यात्राएं रहती हैं और इस तरह की आड़ी रेखाएं शॉर्ट ट्रैवल को इंडिकेट करती हैं। लाइफ में काफी ट्रैवल ऐसे व्यक्ति के जीवन में रहता है, लेकिन साथ ही साथ ऐसी रेखाएं होने से एंग्जाइटी की यानी बेचैनी की समस्या का सामना भी नेटिव को करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है। तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।